Everyone, welcome to Saraswati classes. कैसे हैं आप सब लोग? यूपीएससी प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन की जो हमारी सीरीज चल रही है, उसी सीरीज में आज हम न्यू वीडियो को लेके आए हैं। ये क्वेश्चन आपके सिर्फ UPSC के लिए नहीं, जबकि किसी भी स्टेट के अगर आप PCS के एग्जाम भी दे रहे हैं तो ये सब आपके लिए बेहद ही महत्वपूर्ण होने वाले हैं। तो आप सभी वीडियो को जो अगर पीछे की जो हमारी वीडियो नहीं देखी है तो प्लेलिस्ट बना दी गई है, उसमें जाके सभी वीडियो को आप देख लें, जिसमें हम यूपीएससी प्रीवियस ईयर के सारे क्वेश्चन को कंप्लीट करवा रहे हैं। तो आज की वीडियो को हम स्टार्ट करते हैं। हमारा फर्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित युग्मों में से कौन से ए, कौन सा एक जो है भारतीय षड्दर्शन का भाग नहीं है? ऑप्शन एक है मीमांसा और वेदांत, ऑप्शन बी है न्याय और वैशेषिक, ऑप्शन सी है लोकायत और कापालिक, ऑप्शन डी है सांख्य और योग। तो भारतीय षड्दर्शन में कुल जो है छह दर्शनों का वर्णन किया गया है। तो पहले तो हम देख लेते हैं कि वो कौन कौन से छह हैं, जिसमें सबसे पहले जैसे सांख्य, योग, फिर है न्याय, वैशेषिक, मीमांसा और वेदांत। तो इसमें जो है लोकायत और कापालिक जो है अलग है, मतलब इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, यानी लोकायत और कापालिक जो है भारतीय षड्दर्शन का भाग नहीं है। तो चलिए अब इसका एक्सप्लेनेशन देख लेते हैं। लोकायत तथा कापालिक भारतीय दर्शन की षट पद्धति का निर्माण नहीं करते हैं। भारतीय दर्शन की पद्धति में शामिल हैं सांख्य, सांख्य का अर्थ क्या हो गया? प्रकृति तथा पुरुष, योग प्रकृति से पुरुष की मुक्ति, न्याय तार्किक विश्लेषण और वैशेषिक का अर्थ है ब्रह्मांड की वास्तविक तथा वस्तुगत दर्शन। और मीमांसा क्या है? मीमांसा है संहिता तथा वेद के ब्राह्मण भाग का, भाग का विश्लेषण। और वेदांत है भारतीय दर्शन का, जो भारतीय दर्शन का चमोत्कर्ष, चरमोत्कर्ष है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत के संप्रति के नीचे जो है उत्कीर्ण भारत की राष्ट्रीय आदर्श शक्ति सत्यमेव जयते कहाँ से ली गई है? ऑप्शन है कंठ उपनिषद से, ऑप्शन बी है छंदोग्य उपनिषद से, ऑप्शन सी है ऐतरेय उपनिषद से, या ऑप्शन डी मुंडक उपनिषद से। तो भारत के जो संप्रतीक के नीचे उत्कीर्ण भारत का राष्ट्रीय आदर्श शक्ति जो है सत्यमेव जयते कहाँ से लिया गया है? ये लिया गया है मुंडक उपनिषद से, यानी ऑप्शन नंबर डी इसका सही आंसर हो जाएगा। सत्यमेव जयते का अर्थ जो होता है सत्य की सदा जीत होती है, और सत्यमेव जयते भारत का राष्ट्रीय आदर्श वाक्य है और इसी का अर्थ है सत्य की हमेशा जीत होती है। तो चलिए अब इसका एक्सप्लेनेशन देख लेते हैं। सत्यमेव जयते शब्द मुंडकोपनिषद से लिया गया है, जिसका अर्थ होता है सत्य की ही जीत। और यह भारत के राष्ट्रीय प्रतीक के नीचे जो है देवनागरी लिपि में लिखा गया है, जो कि मुंडकोपनिषद से लिया गया है। और मुंडकोपनिषद जो है जो अथर्ववेद से संबंधित एक उपनिषद है।
नेक्स्ट क्वेश्चन हम देख लेते हैं, निम्नलिखित राज्यों में से किन का संबंध बुद्ध के जीवन से था? अवंती, ऑप्शन बी जो है गांधार, ऑप्शन सी कौशल या ऑप्शन डी मगध। तो इनमें से किस किस का संबंध जो है महात्मा बुद्ध से था? सबसे पहले अवंती, तो अवंती से था, गांधार से, कौशल से तो था, क्योंकि कौशल में क्या हुआ था? बुद्ध का जन्म कौशल राज्य के लुम्बिनी में ही बुद्ध का जन्म हुआ था। और मगध में भी, क्योंकि जो परिनिर्वाण जो हुआ था मगध राज्य में ही हुआ था। और गांधार, गांधार में भी बुद्ध कभी नहीं गए थे। ये कहाँ पे है? ये अभी अफगानिस्तान में आ जाता है। और अवंती, अवंती में हुआ था क्या? नहीं हुआ था। तो इसका सही आंसर क्या होगा? ऑप्शन नंबर सी, यानी तीन और चार। चलिए इसका एक्सप्लेनेशन देख लेते हैं। बुद्ध का जन्म कौशल राज्य की लुम्बिनी में हुआ था और बुद्ध का परिनिर्वाण कुशीनारा मगध राज्य में हुआ। अवंती में बुद्ध का पदार्पण कभी नहीं हुआ। गांधार पाकिस्तान व अफगानिस्तान के पश्चिम भाग में है, जहां बुद्ध कभी नहीं गए। ठीक है, तो इस प्रकार इसका आंसर क्या हो जाएगा? Option number C. Mahatma Buddha को जो है ना गया में ज्ञान की प्राप्ति हुई थी, जो मगध मगध महाजनपद के अंतर्गत आता है। और अभी ये कहाँ पे है? वर्तमान में ये बिहार राज्य में है। और उन्हें उन्होंने अपना जीवन का अधिकांश समय कहाँ पे बिताया था? कौशल की राजधानी श्रावस्ती में व्यतीत किया था। कौशल का राजा जो प्रसेनजित बुद्ध का भगत भी था और उनका शिष्य भी था। तो चलिए आगे बढ़ते हैं। बुद्ध का संबंध जो है गांधार से कभी नहीं हुआ था, इस बात को आप हमेशा याद रखेंगे। जबकि गांधार क्षेत्र जो है वर्तमान में जो अफगानिस्तान में ना, वहाँ पे बौद्ध कला और जो स्थापत्य की पर्याप्त प्रगति हुई मानी जाती है, वो वहीं पे है अफगानिस्तान के गंधार में, लेकिन बुद्ध वहाँ पे कभी नहीं गए थे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत के कला और पुरातात्विक इतिहास के संदर्भ में निम्नलिखित में से किस एक का सबसे पहले निर्माण किया गया था? इनमें सबसे पहले किसका निर्माण हुआ था ये हमें बताना है। तो सबसे पहले अगर हम बात करें भुवनेश्वर स्थित लिंगराज मंदिर की, तो इसका निर्माण कब हुआ था? इसका निर्माण हुआ था ग्यारहवीं शताब्दी में।
एक हज़ार बीस से लगभग इनका निर्माण स्टार्ट हुआ था। और दूसरा है धौली स्थित शैलकृत हाथी का, तो इसका निर्माण हुआ था, इसका निर्माण ईसा पूर्व ही हो गया था, लगभग 250 ईसा पूर्व। और महाबलीपुरम स्थित शैलकृत स्मारक ये आठवीं शताब्दी में बनाए गए थे। और उदयगिरी स्थित वराह मूर्ति का मंदिर, इनका निर्माण कब हुआ था? इनका निर्माण हुआ था लगभग गुप्त काल में, जब गुप्त काल के दौरान ये इन मंदिरों का निर्माण किया गया था। तो सबसे पहले किसका हुआ है? धौली स्थित शैलकृत हाथी का निर्माण, क्योंकि इनका निर्माण जो है ईसा पूर्व ही हो गया था, 250 ईसा पूर्व, और बाकी तीनों का निर्माण ईसा के बाद में हुआ है। तो सबसे पुराने कौन से हैं? धौली स्थित शैलकृत हाथी के मंदिर। भुवनेश्वर स्थित लिंगराज मंदिर का निर्माण ग्यारहवीं शताब्दी में 1025 से 140, 1040 ईस्वी के बीच में ययाति प्रथम के द्वारा करवाया गया था। और धौली धौली जो स्थित मंदिर है कहाँ पे? ओडिशा स्थित शैलकृत हाथी का निर्माण मौर्य शासक अशोक के काल में 250 ईसा पूर्व के आसपास हुआ था। महाबलीपुरम स्थित शैलकृत स्मारकों का निर्माण आठवीं शताब्दी में पल्लव शासन काल में हुआ था। और उदयगिरी जो है, उदयगिरी विदिशा और मध्य प्रदेश में जो पड़ते हैं स्थित वराह प्रतिमा का निर्माण गुप्त काल में चंद्रगुप्त द्वितीय द्वारा करवाया गया था। तो विदिशा और मध्य प्रदेश में पड़ता है उदयगिरी की जो उदयगिरी स्थित वराह प्रतिमा जो है इनका निर्माण गुप्त काल के दौरान करवाया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्राचीन भारत की निम्नलिखित पुस्तकों में से किस एक में शुंग राजवंश के संस्थापक के पुत्र की प्रेम कहानी है? तो ऑप्शन ए है स्वप्नावासवदत्ता, ऑप्शन बी है मालविकाग्निमित्र, ऑप्शन सी है मेघदूत या ऑप्शन डी है रलावली। तो हमें बताना है कि कौन सा इसमें से सही है। तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, यानी मालविकाग्निमित्र। और ये प्राचीन भारत की पुस्तक जो है मालविकाग्निमित्र में शुंग राजवंश के संस्थापक जो थे ना पुष्यमित्र शुंग के पुत्र, क्या नाम था उनका? अग्निमित्र, इनकी प्रेम कहानी है। और ये पुस्तक किसके द्वारा लिखी गई है? कालिदास के द्वारा। चलिए इसका एक्सप्लेनेशन देख लेते हैं। मालविकाग्निमित्र कालिदास द्वारा लिखा गया संस्कृत नाटक है, संस्कृत में लिखा गया है। यह नाटक शुंग सम्राट अग्निमित्र की प्रेम कहानी कहता है। वह निर्वासित नौकरी मालविका की तस्वीर से ही, तस्वीर के ही प्यार में पड़ जाता है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत के इतिहास के संदर्भ में निम्नलिखित युग्मों पर विचार कीजिए। एक तरफ दिए गए हैं शब्द विवरण जो है, एरीपति, दूसरा है तनियूर और तीसरा है घाटिका। तो जो इनके सामने इनका अर्थ दिया गया है, हमें बताना है कि ये सही है या नहीं। एरीपति क्या था? दिया है भूमि जिससे मिलने वाला राजस्व अलग से ग्राम जलाशय के रख रखाव के लिए निर्धारित कर दिया जाता था। तो ये एकदम सही है। भूमि जिससे मिलने वाला राजस्व जो है, राजस्व जो मिलता था वो ग्राम जलाशय के रख रखाव के लिए निर्धारित किया जाता था। दूसरा है तनियूर, एक अकेले ब्राह्मण एवं ब्राह्मण समूह को दान में दिए गए ग्राम। तो क्या ये सही होगा? तो इसका ये आंसर सही हो जाएगा। और तीसरा है घाटी का प्राय मंदिरों के साथ संबंध विद्यालय, ये भी सही हो जाएगा। तीनों इसमें सही हो जाएंगे। तनियूर जो है चोल काल की एक विशेष राजस्व इकाई थी। इसके, इसमें क्या है, ब्राह्मण एवं मंदिर बस्तियों का इसमें विकास हुआ था, जिसमें छोटी छोटी बस्तियां और शिल्प जो है इसमें शामिल थी। भूमि एक पर, भूमि का एक विशेष प्रकार की इरीपट्टी भूमि का उल्लेख है। इस भूमि से प्राप्त कर का उपयोग गांव के तालाब के रख रखाव के लिए किया जाता था। तनियूर चोल काल की एक राजस्व इकाई थी जिसके अंतर्गत ब्रह्मदेव और मंदिर बस्तियां विकसित हुई और घाटिका जो है पल्लवकालीन मंदिरों से जुड़ी उच्च शिक्षण संस्थाएं थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत के धार्मिक इतिहास के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। पहला है सोतान, सो, सौत्रांतिक और समितीय जैन मत के संप्रदाय थे। तो सौत्रांतिक और समितीय जैन धर्म से संबंधित थे क्या? ये गलत हो जाएगा क्योंकि ये बौद्ध धर्म से संबंधित थे। दूसरा है सर्वास्तिवादियों की मान्यता थी कि जो दग्विषय जो है फिनोमिमा फिनोमिना के अवयव पूर्णतः क्षणिक नहीं है, अपितु अव्यक्त रूप से सदैव विद्यमान रहते हैं। तो ये सही हो जाएगा। तो ऑप्शन नंबर बी इस प्रकार इसका सही आंसर हो जाएगा।
सौत्रांतिक और समितियां बौद्ध धर्म के संप्रदाय हैं, लेकिन आंसर क्वेश्चन में क्या दिया था? जैन धर्म का, जबकि ये बौद्ध धर्म से संबंधित हैं। और सर्वास्तवादियों का मानना है कि दृश्य जगत के धर्म पूर्णतः क्षणिक हैं, परंतु सदा अंतर्निहित रूप में विद्यमान रहते हैं। तो इस प्रकार ऑप्शन नंबर बी इसका सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बोधिसत्व पदम पद्मापणि का चित्र सर्वाधिक प्रसिद्ध और प्राय चित्रित चित्रकारी है। ये क्वेश्चन हम पहले भी इससे संबंधित क्वेश्चन कर चुके हैं, तो आपको इसका आंसर अच्छे से आना चाहिए। बोधिसत्व पद्माणी का चित्र सर्वाधिक प्रसिद्ध और प्राय चित्रित चित्रकारी है। कहाँ पे स्थित है ये? अजंता में, बादामी में, बाग में या एलोरा में? तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए यानी अजंता में। वाचस्पति गरोला ने विषय की दृष्टि से अजंता की चित्रकला को जो है तीन भागों में बांटा है, जिसकी दूसरी श्रेणी में लोकपाल, बुद्ध, बोधिसत्व, राजा रानियों की आकृतियों आदि को रखा गया है। अजंता की गुफा संख्या एक में बोधिसत्व, पद्मापाणी, वज्रपाणी आदि के चित्र उल्लेखनीय हैं। बाघ के चित्र दैनिक जीवन की घटनाओं पर आधारित है और एलोरा में जो है बोधिसत्व के चित्र प्राप्त नहीं हुए हैं। इस बात को आप याद रखेंगे। अजंता और बाघ की गुफाओं में प्राप्त हुए हैं, जबकि एलोरा में नहीं हुए हैं। बादामी की गुफा गुहा मंदिरों में तीन ब्राह्मण और एक जैन धर्म से संबंधित है। तो आप इसको अच्छे से याद रखेंगे कि कहाँ कहाँ पे इनका इनको प्राप्त हुआ है। और जो अजंता की गुफाएं हैं वो बौद्ध धर्म की महायान शाखा से संबंधित है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा या कौन से सूर्य मंदिरों के लिए विख्यात है? अरसवल्ली, अमरकंटक या ओंकारेश्वर? तो इनमें से कौन से जो हैं सूर्य मंदिरों के लिए विख्यात हैं? तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए यानी अरसवल्ली, क्योंकि आंध्र प्रदेश में स्थित है ना अरसवल्ली, उसके श्रीकाकुलम जिले के अंदर जो है सूर्य मंदिर स्थित है। चलिए अब इसका एक्सप्लेन। आंध्र प्रदेश राज्य वेबसाइट के अनुसार श्रीकाकुलम जिले में स्थित अरसवल्ली में सूर्य मंदिर स्थित है और कथन एक इस प्रकार सही है। मैसूर स्थित ओमकारेश्वर मंदिर भगवान शिव के लिए प्रसिद्ध है और अमरकंटक जो है मध्य प्रदेश में भी, ये भी सूर्य मंदिर नहीं है। तो इस प्रकार इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर ए इसका सही आंसर हो जाएगा, यानी सिर्फ अरसवल्ली में ही सूर्य मंदिर है। अमरकंटक आपने पढ़ा होगा मध्य प्रदेश में, वहां पे भी नहीं है और ओंकारेश्वर में भी नहीं है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, ऋग्वेद कालीन आर्यों और सिंधु घाटी के लोगों की संस्कृति के बीच अंतर के संबंध में निम्नलिखित कथनों में से कौन से सही हैं? यानी हमें जो स्टेटमेंट दिए गए हैं उसके हिसाब से बताना है कि ऋग्वेद कालीन और जो सिंधु घाटी सभ्यता के दौरान जो है आर्यों और उनमें क्या क्या फर्क था, सिंधु घाटी की सभ्यता लो, के लोगों में और आर्यों में। पहला स्टेटमेंट है, ऋग्वैदिक कालीन आर्य कवच और सिर स्त्राण, सिर स्त्राण क्या होता है, जिसे आजकल हम क्या बोलते हैं, हेलमेट, जो सिर की सुरक्षा के लिए होता है, का उपयोग करते थे, जबकि सिंधु घाटी सभ्यता के लोगों में इनके उपयोग का कोई साक्ष्य नहीं मिलता है। तो ये स्टेटमेंट बिल्कुल सही हो जाएगा। ऋग्वेद कालीन आर्यों को स्वर्ण, चांदी और ताम्र का ज्ञान था, जबकि सिंधु घाटी के लोगों को केवल ताम्र और लोहे लोहे का ज्ञान था। ये स्टेटमेंट गलत हो जाएगा, क्योंकि जो सिंधु घाटी की सभ्यता के लोग थे उन्हें लोह का ज्ञान नहीं था। तीसरा है, ऋग्वैदिक कालीन आर्यों ने घोड़ों को पालतू बना लिया था, जबकि इस बात का कोई साक्ष्य नहीं है कि सिंधु घाटी के लोग इस पशु को जानते थे। ये भी स्टेटमेंट गलत हो जाएगा, क्योंकि सिंधु घाटी के सभ्यता के जो लोग थे वो घोड़े से परिचित थे। सोगोरा नामक स्थान पर घोड़ों की अस्थियों के अवशेष जो अवशेष भी मिले हैं, और आपने एक फिल्म को भी देखा होगा, मोहनजोदड़ो फिल्म, उसमें घोड़ों को दिखाया भी गया है, जो सिंधु घाटी सभ्यता से संबंधित है ना, मोहनजोदारो ऋतिक रोशन की, उसमें दिखाया गया है कि किस तरह से जो हीरो है वो नायिका को घोड़े से उसकी रक्षा करता है। तो इस प्रकार तीसरा स्टेटमेंट गलत हो जाएगा, दूसरा भी गलत है, केवल पहला स्टेटमेंट ही इसमें सही है। तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, यानी पहला स्टेटमेंट सही है। ऋग्वैदिक कालीन के लोग जो हैं कवच और शीर्षत्राण का प्रयोग करते थे, वे युद्ध प्रिय थे, किंतु सिंधु घाटी सभ्यता के लोग शांति प्रिय थे तथा उनके द्वारा कवच और शीर्षत्राण के प्रयोग का कोई साक्ष्य प्राप्त नहीं है। सिंधु घाटी के लोगों को स्वर्ण, चांदी, तांबर और कांस्य का ज्ञान था, जिसके साक्ष्य प्राप्त होते हैं, किंतु उन्हें लोहे का ज्ञान नहीं था। सिंधु घाटी के लोग घोड़े से परिचित थे, क्योंकि सिंधु स्थल लोथल से घोड़े की लघु जो है मृण मूर्ति तथा सुरकोटदा से घोड़े की अस्थियां प्राप्त हुई है। इस प्रकार कथन एक और तीन जो है सही है, तीन सही नहीं है, केवल एक कथन सही है, क्योंकि कथन में क्या दिया गया है, जबकि इस बात का कोई साक्ष्य नहीं है कि सिंधु घाटी के लोग इस पशु को जानते थे, जबकि साक्ष्य मिला है, केवल एक ही सही होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा एक काकतीय राज्य में अति महत्वपूर्ण समुद्र पतन था? ऑप्शन ए है काकीनाडा, ऑप्शन बी है मोटीपल्ली मोटूपल्ली, ऑप्शन सी है मछलीपट्टनम या ऑप्शन डी नेल्लूर।
तो निम्नलिखित में से कौन सा एक काकतीय राज्य में अति महत्वपूर्ण समुद्र पतन, समुद्रिक पतन था? सबसे पहले तो हमें ये पता होना चाहिए जो काकतीय वंश था वो कहाँ पे था। तो ये था जो भारत का पूर्वी छोर है। अगर हम देखते हैं यहाँ पे जहाँ पे आंध्र प्रदेश था यहाँ पे काकतीय राजवंश था। ठीक है, तो हमें बताना है कि कौन सा एक काकतीय राज्य में अति महत्वपूर्ण समुद्र पतन था। तो इसका सही आंसर हो जाएगा मोटूपल्ली। ये गणपति राज्य का भाग था। लगभग बारह सौ नवासी से बारह सौ तिरानवे के मध्य में जो है मार्को पोलो ने मट्टुपल्ली के रूप में एक राज्य का वर्णन किया था। और यहाँ की शासिका कौन थी? रुद्रमा देवी। तो ऐतिहासिक ग्रंथों के अनुसार वर्तमान वर्तमान में जो कृष्ण जिला में एक समुद्री पतन था जो मोटूपल्ली के नाम से जाना जाता था तथा जो गणपति राज्य का भाग था। ठीक है, यह काकतीय शासकों के लिए अति महत्वपूर्ण था। बारह सौ नवासी से बारह सौ तिरानवे के मध्य भारत के दौरे पर रहने वाले मार्को पोलो ने मटफिली के रूप में एक राज्य का वर्णन किया था और जिसकी शासिका कौन थी? रुद्रमा देवी। ठीक है, और काकतीय वंश के संस्थापक कौन थे? जो बिट्टा राज, राजा ने जो नलगोड़ा में एक छोटे से राज्य की स्थापना की थी जिसकी राजधानी क्या थी? वारंगल, जो कि अभी कहाँ पे है? आंध्र प्रदेश में। और मोटूपल्ली जो यहाँ का एक महत्वपूर्ण समुद्री पतन था। और यहाँ के शासक मैंने बताया कि कौन था? गणपति, जिसकी राजधानी वारंगल थी। और शासिका बाद में कौन हुई थी? रुद्रमा देवी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत की धार्मिक प्रथाओं के संदर्भ में स्थानकवासी संप्रदाय का संबंध किससे था, किससे है? तो स्थानकवादी जो स्थानकवासी संप्रदाय का संबंध किससे है? ये हो जाएगा जैन धर्म से। ऑप्शन नंबर बी इसका सही आंसर हो जाएगा। ये जो श्वेतांबर थे ना, जैन जैन संप्रदाय का श्वेतांबर संप्रदाय, उसका एक उप संप्रदाय था। स्थानकवासी श्वेतांबर जैन संप्रदाय का एक उप संप्रदाय है। इसकी स्थापना सोलह सौ तिरपन के आसपास लवजी नामक एक व्यापारी ने की थी। इस संप्रदाय की मान्यता है कि भगवान निराकार है, अतः ये किसी मूर्ति की पूजा नहीं करते। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारतीय इतिहास के संदर्भ में निम्नलिखित में से कौन भावी बुद्ध हैं जो संसार की रक्षा हेतु अवतरित होंगे? तो इसमें से हमें बताना है कि कौन से जो है भावी बुद्ध के रूप में अवतरित होंगे, ऐसा जो है बौद्ध धर्म को मानने वाले जो है दार्शनिकों का मानना है। तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी यानी मैत्रेय।
बौद्ध दर्शन में उल्लेखित परलोक सिद्धांत के अनुसार मैत्रेय शब्द का शाब्दिक अर्थ भावी बुद्ध है। मैत्रेय बुद्ध पांचवें बुद्ध के रूप में होंगे, जिनका आविर्भाव जो है इस युग में होगा। इस प्रकार मैत्रेय बुद्ध को भविष्य बुद्ध के रूप में जाना जाता है, जो अभी तक इस, इस युग में जो है प्रकट नहीं हुआ है। विभिन्न बौद्ध सूत्रों जैसे अमिताभ सूत्र, साथ की साथ ही कमल सूत्र के अनुसार मैत्रेय बुद्ध को अजिता कहा जाता है। इस प्रकार मैत्रेय भाई भावी बुद्ध है जो संसार की रक्षा हेतु अवतरित होंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित युग्मों पर विचार कीजिए। एक तरफ शिल्प दिए गए हैं और हमें बताना है कि ये किस राज्य से संबंधित परंपराएं हैं। सबसे पहले है पुथु पुथुकुली शोल, ये कहाँ से संबंधित है? तमिलनाडु से, बिल्कुल सही है। दूसरा है सुजनी कढ़ाई महाराष्ट्र से, ये गलत हो जाएगा क्योंकि सुजनी कढ़ाई कहाँ से संबंधित है? ये संबंधित है बिहार से और जिसे जीआई टैग भी मिला हुआ है। अब है उप्पाड़ा जामदानी साड़ी कर्नाटक से, ये भी गलत हो जाएगा। ये कहाँ से संबंधित है? ये है आंध्र प्रदेश से, इसे भी जीआई टैग मिला हुआ है। तो इस प्रकार इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर ए, यानी केवल एक सही है, पुथुकुली शोल तमिलनाडु से। पुथुकुली शोल तमिलनाडु से संबंधित है। सुजनी कढ़ाई जो है बिहार से संबंधित है और उपाड़ा और उपाड़ा जामादानी साड़ी आंध्र प्रदेश से संबंधित है। तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन को देख लेते हैं। निम्नलिखित युग्मों पर विचार कीजिए। कुछ परंपराएं दी गई है, हमें बताना है कि ये कौन से राज्य से संबंधित है। चपचारकूट त्योहार, तो ये मिजोरम से, एकदम सही है क्योंकि ये मिजोरम से संबंधित है। दूसरा है खोंगजाम पर परबागाथा गीत मणिपुर से, ये भी संबंधित है। तीसरा है थांगटा नृत्य, तो थांगटा नृत्य कहाँ से संबंधित है? सिक्किम से संबंधित है? नहीं, ये बिल्कुल गलत है क्योंकि ये मणिपुर की एक मार्शल आर्ट है। तो तीसरा इसमें गलत हो जाएगा, तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, यानी एक और दो जो है सही सुमेलित हैं। चलिए इसका एक्सप्लेनेशन देख लेते हैं। जो थांगटा नृत्य भारत के पूर्वोत्तर राज्य मणिपुर की पारंपरिक मार्शल आर्ट है। थांग का मतलब है तलवार तथा टा का मतलब है भाला। यह मूल रूप से हमले और रक्षा का एक नकली लड़ाई है। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। निम्नलिखित में से कौन सा एक हड़प्पा स्थल नहीं है? ऑप्शन ए है चहुंदड़ो, बी कोटदीजी, सी सोहगोरा या ऑप्शन डी देसलपुर। तो इनमें से कौन सा जो है हड़प्पा स्थल नहीं है? तो इसका सही आंसर हो जाएगा सोहगोरा जो है हड़प्पा स्थल नहीं है। चहुंदड़ो ये हड़प्पा से संबंधित है और अभी ये वर्तमान में कहाँ है? पाकिस्तान में है। और कोटदीजी ये भी वर्तमान में पाकिस्तान में है, ये भी एक हड़प्पा स्थल है। और देसलपुर जो है ये गुजरात में स्थित है और ये भी एक हड़प्पाकालीन स्थल है। जबकि सोहगोरा जो है मौर्यकालीन स्थल है और ये उत्तर प्रदेश के गोरखपुर में स्थित है। गोरखपुर से कौन आते हैं? यूपी के जो है मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ। सोगोरा उत्तर प्रदेश के वर्तमान गोरखपुर गोरखपुर जिले में अवस्थित है। यहाँ पाए गए अभिलेख चंद्रगुप्त मौर्य के शासनकाल के हैं। सोगोरा अभिलेख में सूखे से पीड़ित प्रजा को राहत देने की बात कही गई है। तो इस प्रकार ऑप्शन नंबर सी इसका सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। निम्नलिखित में से किस उभारदार मूर्ति शिला शिलालेख में अशोक के प्रस्तर रूप रूप चित्र के साथ राणियों अशोक राणियों अशोक यानी राजा अशोक का उल्लेखित है। तो राजा अशोक कहाँ उल्लेखित किया गया है? तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए यानी कंगनहली। कंगनहली कहाँ पे स्थित है? कर्नाटक में। और ये एक महत्वपूर्ण बौद्ध स्थल है। कंगनहली कर्नाटक के संती में लगभग तीन किलोमीटर दूर है। एक महत्वपूर्ण बौद्ध स्थल है जहाँ एक प्राचीन महास्तूप बौद्ध स्थल मिला है। यहाँ के खंडर हो चुके बौद्ध स्तूप से अशोक का पहला उत्कीर्ण चित्र महिला परिचारिकाओं और रानियों से घिरा हुआ है प्रकट किया गया है। उत्खनन में पाए गए यहाँ की सबसे महत्वपूर्ण खोज में राणा अशोक नाम का एक पत्थर की नक्काशीदार जो है स्लेब शामिल है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित पर विचार कीजिए। बुद्ध में देव देवत्वारोपण और दूसरा स्टेटमेंट है बोधिसत्व के पथ पर चलना और तीसरा है मूर्ति उपासना तथा अनुष्ठान। हमें बताना है कि उपयुक्त में से कौन सी विशेषताएं जो महायान बौद्ध मत की है। तो इसमें से कौन कौन सी है जो महायान से संबंधित है? बुद्ध में देवतारोपण तो ये सही है, बोधिसत्व के पथ पर चलना ये भी सही है और मूर्ति उपासना तथा अनुष्ठान ये भी सही है। तो इस प्रकार इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? Option number D. तो बौद्ध के जो है निर्माण के बाद लगभग उनकी सौ वर्षों के बाद में जो बौद्ध धर्म है दो भागों में बंट गया था, हीनयान और बौद्धयान। जिस समय बौद्ध बौद्ध धर्म से संबंधित जो है दूसरी बौद्ध संगीति वैशाली में जब संपन्न हुई थी, उसी टाइम जो है बौद्ध धर्म दो भागों में बंट गया था। भगवान बुद्ध के निर्वाण के सौ वर्षों के बाद बौद्धों में मतभेद उभर कर सामने आने लगे थे। वैशाली में संपन्न द्वितीय बौद्ध संगीति में थेर भिक्षुओं के मतभेद करने वाले भिक्षुओं को संघ से बाहर निकाल दिया गया। अलग हुए इन भिक्षुओं ने उसी समय अपना अलग से जो है संघ बना लिया तथा संवय को जो है महासांधिक नाम दिया तथा जिन्होंने निकाला था उन्हें हीन सांघिक नाम दिया गया, जो आगे चलकर महायान तथा हीनयान शाखाएं कहलाई। महायान शाखा शाखा के जो लोग हैं वो नवीनता नवीनतावादी जो है विचारधारा के थे। और महायान शाखा का क्या अर्थ होता है? गुणों का स्थानांतरण, यानी बोधिसत्व अर्थात हम कह सकते हैं कि बुद्ध की कृपया से मोक्ष प्राप्त किया। उसके बाद दूसरे लोगों को भी मोक्ष प्राप्त करने में सहायता देना ही बोधिसत्व है। इसके अनुयायी कहते हैं कि अधिकतर मनुष्यों के लिए निर्वाण का मार्ग अकेले ढूंढना मुश्किल या असंभव है तथा उन्हें इस कार्य में सहायता मिलनी चाहिए। इन लोगों का मानना है कि जब तक ईश्वर की कृपया नहीं होती है तब तक निर्वाण प्राप्त नहीं होगा। भारत में वैदिक काल के पतन और अनीश्वरवादी धर्म के उत्थान के बाद मूर्ति पूजा का प्रचलन शुरू हुआ। बुद्ध के परिनिर्वाण के बाद मूर्ति पूजा का प्रचलन बढ़ा और हजारों की संख्या में संपूर्ण देश में बौद्ध विहार बनने लगे, जिसमें बुद्ध की मूर्तियां रखकर उनकी पूजा होने लगी। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन को हम देख लेते हैं। गुप्त काल के दौरान भारत में बलात् श्रम के संदर्भ में निम्नलिखित में से कौन से कथन सही है? यानी बलात् श्रम से संबंधित कौन सा जो स्टेटमेंट सही है जो गुप्त काल के दौरान सही माना जाता है? तो ऑप्शन ए है, इसी राज्य के लिए आय का एक स्रोत जनता द्वारा दिया जाने वाला एक प्रकार का कर माना जाता था। ऑप्शन बी है, ये गुप्त साम्राज्य के मध्य प्रदेश तथा कठियावाड़ क्षेत्रों में पूर्णतः अविद्यमान था। ऑप्शन सी है, बलात् श्रमिक साप्ताहिक मजदूरी का हकदार होता था। या ऑप्शन डी, मजदूर के ज्येष्ठ पुत्र को बलात् श्रमिक के रूप में भेज दिया जाता था। तो गुप्त काल में क्या किया जाता था इसके लिए? तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, इसे राज्य के लिए आय का एक स्रोत जनता द्वारा दिया जाने वाला एक प्रकार का कर माना जाता था। और इसके लिए क्या किया जाता था? इसके लिए किसानों की जो स्त्रियां होती थी उनको जमींदारों के घर में काम करना पड़ता था। समकालीन लेखों में विष्टि वेगारका का भी उल्लेख मिलता है। संभवतः इस काल में यह भी एक प्रकार का कर था। इसे राज्य के लिए आय का एक स्रोत माना जाता था। वात्स्यायन के कामसूत्र से पता चलता है कि गांव में किसान स्त्रियों को मुखिया के घर के विविध प्रकार के काम जैसे अनाज रखना, घर की सफाई, खेतों पर काम करना आदि करने के लिए बाध्य किया जाता था और इसके बदले में उन्हें कोई मजदूरी नहीं मिलती थी। कुछ विद्वान इस विवरण के आधार पर गुप्त काल में विष्टि के व्यापक रूप से प्रचलित होने का निष्कर्ष निकालते हैं। नेक्स्ट और आज की वीडियो का हमारा आखिरी क्वेश्चन है, किसके राज्य में कल्याण मंडप की रचना मंदिर निर्माण का एक विशिष्ट अभिलक्षण है? ऑप्शन ए है Chalukya, option B Chandel, option C Rashtrakuta या ऑप्शन डी विजयनगर। तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, यानी विजयनगर में जिन मंदिरों का निर्माण किया जाता था उनमें कल्याण मंडप की भी रचना की जाती थी। ठीक है, तो जो कल्याण मंडप कैसे बनाए जाते थे, ये गर्भगृह के बगल में एक खुला सा प्रांगण बना दिया जाता था जिसमें देवी देवताओं से संबंधित समारोह या फिर कोई भी विवाह से संबंधित समारोह होते थे तो वो कहाँ पे होते थे, कल्याण मंडप के अंदर।
विजयनगर साम्राज्य की कला, साम्राज्य कला की हर विधा का पोषक रहा है। संगीत, साहित्य व स्थापत्य सभी क्षेत्रों में इस शासन के दौरान उल्लेखनीय विकास हुआ है। द्रविड़ कला के अंदर इसका हमने कल भी वर्णन किया था, जो दक्षिणी भारत में मंदिर बनाए जाते थे वो किसमें बनाए जाते थे? द्रविड़ कला में। के अंतर्गत गणना किए जाने के बावजूद यह कहा जाता है कि विजयनगर के मंदिर वास्तुकला में कई नए तत्व जोड़े। विजयनगर दौर में एक नए नवीन मंडप चलन में आया जिसे कल्याण मंडप कहा गया। यह गर्भगृह के बगल में एक खुला प्रांगण होता था जिसमें देवी देवताओं से संबंधित समारोह एवं विवाहोत्सव आदि का आयोजित किए जाते थे। तो आज की हमारी वीडियो यहीं समाप्त होती है। वीडियो आपको कैसी लगी हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं। नेक्स्ट वीडियो में फिर मिलेंगे, तब तक के लिए।